तो बिग बैश लीग का तेरहवां मैच Hobart हरिकेन्स और मेलबर्न रेंजर्स के बीच में सैटरडे को तेरह तेईस दिसंबर को एक बज के पैंतालीस मिनट से इसी ग्राउंड पर खेला जाएगा। सबसे पहले हम यहाँ के मौसम के बारे में बात करेंगे। Bellerive Oval में जो मौसम होने वाला है लगभग ठीक ठाक रहने वाला है, लेकिन नमी कहीं ना कहीं साठ परसेंट के आसपास आपको यहाँ पर रहने वाली। टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा डाउन रहेगा, जिससे जाहिर सी बात है कि सेकेंड इनिंग में काफ़ी ज़्यादा ओस का असर यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके अलावा बात करेंगे टोटल पिछले जो छप्पन मैच खेले गए हैं उन छप्पन मैच में सत्तावन परसेंट टीमों ने फर्स्ट बैटिंग करके, जबकि इकतालीस परसेंट टीमों ने जिसने बाद में बल्लेबाजी करी उसको जीत मिलेगी। जो भी टीम टॉस जीतेगी वो सेकेंड इनिंग में बैटिंग करने के लिए जाएगी। ओवरऑल यहाँ पर जो पिछले टोटल दस मैच खेले गए उसमें स्पिनर्स ने टोटल सत्तावन विकेट, जबकि फास्ट बॉलर ने टोटल इकहत्तर विकेट यहाँ पर निकाले। दोनों परसेंटेज अगर आप देखें तो पचपन परसेंट फास्ट बॉलर जबकि पैंतालीस परसेंट विकेट स्पिनर्स के खाते में जाते हैं। ज़्यादा अंतर नहीं, सिर्फ दस परसेंट का अंतर स्पिन और फास्ट बॉलिंग के विकेट टेकिंग में नजर आता है। उसके अलावा बात करेंगे तो यहाँ पर ओस का काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलेगा, चूंकि यहाँ पर सेकेंड इनिंग में काफ़ी ज़्यादा आपको ग्राउंड पर टेम्परेचर डाउन, जिसके वजह से ओस का काफ़ी ज़्यादा असर यहाँ पर होने वाला है। उसके अलावा हम बात करेंगे कि इस पिच पर कितने किस तरीके से पिछले तीन मैच खेले गए। पिछला जो तीन मैच वोमेन्स टीम का यहाँ पर नवंबर में खेला गया था, उस वोमेन्स टीम वाले मैच में टोटल एक मैच पहले बल्लेबाजी करके बाकी दो मैच सेकेंड बैटिंग करके मैच यहाँ पर विनिंग हुई थी और लगभग एवरेज स्कोर बना था। कोई ज़्यादा स्कोर इस ग्राउंड पर देखने को नहीं मिला। पहले इनिंग का एवरेज स्कोर देखा तो एक सौ पैंसठ, जबकि सेकेंड इनिंग का एक सौ छियालीस रन यहाँ पर नजर आता है। दो सौ बारह अब तक का इस ग्राउंड पर हाईएस्ट टोटल रहा है, जबकि साठ रन लोएस्ट स्कोर देखने को मिला। दो सौ नौ रन इस ग्राउंड पर अब तक चेस किया गया, जबकि एक सौ इकतालीस रन यहाँ पर अब तक डिफेंड किया गया। दोनों टीम के पिछले पांच मैच के परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले साल Hobart हरिकेन्स ने आखिरी बार जीत दर्ज करी थी, उसके बाद से किसी भी मैच में इसे जीत नहीं मिली। इस साल दो मैच खेल चुकी है सिडनी सिक्सर्स और पर्थ स्कॉर्चर्स के खिलाफ, लेकिन वो दोनों ही मैच हार चुकी। जबकि मेलबर्न रेंजर्स की टीम की बात करें, इसना इसका भी दोनों मैच इस सीजन का बिल्कुल खराब गया। पिछले सीजन भी दो मैच हारी थी, एकमात्र मैच चौवनवा मैच दो हज़ार बाईस तेईस सीजन का था, वो जीत दर्ज करी थी। दोनों टीम के बीच में जो अब तक हेड टू हेड के दस मैच हुए उसमें Hobart हरिकेन्स ने टोटल सात मैच, जबकि मेलबर्न रेंजर्स की टीम ने टोटल तीन मैच विनिंग किया। पिछले तीन मैच में दो बार Hobart हरिकेन्स ने एक बार मेलबर्न रेंजर्स की टीम को सात जनवरी को जीत मिली थी दो हज़ार तेईस में। उसके अलावा बात करूं तो ये पिछले तीन मैच जो दोनों टीम के बीच में खेले गए, इन तीन मैच में कौन कौन से प्लेयर ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया उन प्लेयर के बारे में भी बात करेंगे। पहले मैच की तरफ चलते हैं। Hobart हरिकेन्स ने एक सौ बयासी फर्स्ट बैटिंग करके बनाए, मैथ्यू वेड ने अड़तालीस बनाए, टिम डेविड ने छियालीस not out किया था। उसके अलावा बाईसे को दो विकेट मिला और जॉस लेलर को दो विकेट मिले थे। मेलबर्न रेंजर्स की टीम ने टोटल एक सौ छिहत्तर बनाए थे, इस मैच में हार गई थी। एरोन फिंच ने पचहत्तर, उसके अलावा शॉन मार्श ने इक्यावन रन बनाए थे, टॉम रेजर्स ने तीन विकेट लिए थे और संदीप लामिछाने ने दो विकेट लिए थे। अब बात करते हैं दूसरे मैच की तरफ, तो Hobart हरिकेन्स ने एक सौ बाईस बनाया फर्स्ट बैटिंग करके, जिम्मी नीसम ने अट्ठाईस बनाए और नाथन एलिस ने इक्कीस रन बनाए, डेविड मूडी ने तीन विकेट लिए थे, एलेक्स और अकील हुसैन को तीन विकेट मिला था। मेलबर्न रेंजर्स की बात करूँ एक सौ चौदह रन बनाया था इस मैच में और हार गई थी। बिल सुथरलैंड ने चालीस रन बनाए और उसके अलावा जोनाथन ने छब्बीस रन बनाए, रायली मेरेडिथ को तीन विकेट, शादाब खान को तीन विकेट इस मैच में मिला था। उसके अलावा Hobart हरिकेन्स ने तीसरे मैच में एक रन बनाए फर्स्ट बैटिंग करके और सेलेब जुएल ने अट्ठाईस बनाए, बेन मैकडॉर्मेट ने अट्ठाईस बनाए थे, केन रिचर्डसन ने दो विकेट लिए थे, टॉम रॉजर्स फिर से यहाँ पर दो विकेट निकालते नजर आए, सैम हार्पर ने नवासी रन बनाए थे, उसके अलावा मार्टिन गुप्टिल ने छत्तीस, नाथन एलिस को एक विकेट मिला था और जोएल पेरिस को एक विकेट मिला था। मतलब ज़्यादा आपको कॉमन प्लेयर देखने को नहीं मिलेंगे। ओवरऑल बात करें पिछले दस मैच में हॉबर्ट हरिकेन्स के जो अब तक के परफॉर्मेंस रहे हैं उसमें से सिर्फ तीन मैच जीते हैं, एक सौ तिरपन का एवरेज स्कोर, दो सौ उनतीस हाईएस्ट, एक सौ बीस लोएस्ट स्कोर। जबकि मेलबर्न रेंजर्स ने टोटल जो पिछला दस मैच खेला उसमें से सिर्फ चार मैच विनिंग किए, एक सौ बासठ का एवरेज स्कोर, दो सौ दो का हाईएस्ट और एक सौ इकतालीस का लोएस्ट स्कोर मेलबर्न रेंजर्स की टीम का नजर आता है। जबकि ग्राउंड पर अगर दोनों टीम के परफॉर्मेंस देखें तो ग्राउंड पर हॉबर्ट हरिकेन्स ने जो पिछला दस मैच खेला उसमें से सात मैच जीते, एक सौ इक्यावन का एवरेज स्कोर, एक सौ अस्सी हाईएस्ट, एक सौ बाईस का लोएस्ट स्कोर नजर आता है। यानी कि हॉबर्ट का इस ग्राउंड पर बहुत ही जबरदस्त रिकॉर्ड है। जबकि मेलबर्न ने यहाँ पर जो टोटल दस मैच खेले उसमें से पाँच मैच जीते, एक सौ इकतालीस एवरेज स्कोर, एक सौ सड़सठ हाईएस्ट, साठ लोएस्ट स्कोर मेलबर्न रेंजर्स की टीम का देखने को मिलता है। पिछले अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो बिल सुथरलैंड, जैक फ्रेसर, उसके अलावा क्रिस जॉर्डन, एडम जैम्पा और कॉरी एंडरसन में से आप कैप्टन और वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। साथ ही साथ इन पांचों प्लेयर्स में से किसी को भी जी एल, एस एल और हेड टू हेड सबको आपको रखना ही है। ये पांचों प्लेयर आपको बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस करके देंगे। अगर कैप्टन की बात करूं तो फिलहाल के लिए जैक फ्रेसर को आप टीम में कैप्टन कर सकते हैं, बिल सुथरलैंड को कैप्टन कर सकते हैं, क्रिस जॉर्डन को वाइस कैप्टन, एडम जैम्पा को वाइस कैप्टन, उसके अलावा कॉरी एंडरसन को आप कैप्टन कर सकते हैं। ये परफेक्ट आपके लिए जी एल, एस एल के लिए होने वाले हैं। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट बैट्समैन की बात करूं तो इस सीजन जो अब तक दो मैच खेले गए उसमें फ्रेसर ने एक सौ तीन रन बनाए दो मैच में, क्रिस जॉर्डन ने पचहत्तर रन बनाए, हाफ सेंचुरी भी लगाई थी पिछले मैच में। बिल सुथरलैंड ने तिरसठ, सेलेब ने चौवन रन बनाए और निखिल चौधरी ने चालीस रन का योगदान दिया था। उसके अलावा बात करेंगे पिछले पांच मैच में, पिछले जो तीन मैच दोनों टीम ने खेले उसमें सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले टॉप फाइव बॉलर, इसमें बिल सुथरलैंड ने तीन विकेट लिए और एडम जंपा ने दो मैच में तीन विकेट, कोरी एंडरसन को दो विकेट, मुजीबुर रहमान ने दो और केन रिचर्डसन को दो विकेट अब तक मिला top five bowler. Quinton de Kock का पिछले मैच में डेब्यू जो हुआ बिग बैश लीग में बहुत गंदा गया था, लेकिन इनका फॉर्म जबरदस्त है, तो बिल्कुल आप क्विंटन डिकॉक को टीम में ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा शॉन मार्श बेहतरीन प्लेयर होंगे, उसके अलावा जैक फ्रेसर का मैंने बताया और सेलेब जोएल बहुत बेहतरीन होंगे। शॉन मार्श को आप कैप्टन कर सकते हैं, हेड टू हेड के कॉन्टेस्ट में अच्छा रहेगा। क्विंटन डिकॉक भी हेड टू हेड में कैप्टन कर सकते हैं। ऑलराउंडर के तौर पर बिल सुथरलैंड का बल्लेबाजी और क्रिस जॉर्डन की भी बल्लेबाजी अच्छी थी। क्रिस जॉर्डन ने पिछले मैच में विकेट भी लिए थे। बिल सुथरलैंड का बॉलिंग में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा। कॉरी एंडरसन दोनों तरीके से आपके लिए फायदेमंद होंगे, थोड़ा सा बैटिंग में फॉर्म डाउन है पर अच्छे प्लेयर हैं और बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस आपको करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके अलावा बॉलिंग में बात करें, राइली मेरेडिथ बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा पैट्रिक डूली को आप टीम में जरूर ट्राई करना चाहेंगे, ये भी फॉर्म ठीक ठाक नजर आता है। केन रिचर्डसन भी ठीक ठाक फॉर्म में है। एडम जंपा बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर्स होंगे, इनको वाइस कैप्टन भी आप कर सकते हैं। बाकी इस मैच की जो हेड टू हेड की टीम है वो मैं यहाँ दे दे रहा हूँ और टेलीग्राम चैनल पर आपको स्मॉल लीग की टीम करंट pitch report वगैरह मिल जाएगी। वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए ताकि वहां पर आपको स्मॉल लीग और मिनी जीएल की टीम उपलब्ध हो सके। Thank you so much.